जिनदावाद उप्रा न कुसबाद उपेंडाँ तकि उभी has learned जिनदावाद बिन्जनियर मलोट जी जनदावाद जायि में न्युक्ति यितने लोग न When a कि ओ वआ रहे हैं आप लोग सांहित पिर जिनदावाद ४्र हम तो सिर्फ इस पात्यपुर की धर्ती पर, कुजी आरपुर लोग सभाच्च्छ की धर्ती पर और वैसाली जिला की इस धर्ती पर स्रीतेजस्वी यादव जी और जीतन नमाजी जी का अपनी और से आप सब लोग की और से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इनका विलंदन करता हूँ मित्रों मैं आप सभी से सिर्फ आसिरवाद चाहता हूँ आप सभी लोगों से आक रहे कि सब लोग मिलकर आसिरवाद दीजिए अभी जहां जहां मैं छेतर में जा रहा हूँ कई तरह की सिकाथ अभी बरत्मान जो परत्मिदियं उनके बारे में मिलती है मैं आपको भरुसा दिनाना चाहता हूँ कि आप सब लोग का सिरवाद मिला तो उपेंद्र कुजवा कोई सिकाथ आपकी नहीं रहने देगा हर तरह से हम आपकी सेवा करेंगे मित्रो इस वार्ग जो किंद्र की सरकार में बैठे हुए लोग है उनको भी हटाने का काम करना है और आगे आने वाले दिनों में नितीज कुमार जी जिसने इतनी बड़ी दोकेवाजी की आपके साथ उनको भी हटाने का काम करना है तो आप सब लोगों से आग रहे कि सब लोग मिलकर लोग कही कही हम जाते हैं तो लोग पुछते हैं कि महागडवंदन में आप आए इंडिये में पहले थे नितीज कुमार जी इंडिये छोड कर महागडवंदन में आए थे सब लोगों ने भोट दिया सत्ता में जाने के बाद बदल गए और बदल ही नहीं गए बलकि धोकेवाजी की जिसके भोट के बल पर सत्ता में गए मुखमंत्री बने ते यस भी आदम को ही बेचजद करके हटा देने का काम किया पित्रों इनको भी सबक सिखाने का काम करना है इनको सबक सिखाना है कि नहीं सबक सिखाना नितीज कुमार जी को सबक सिखाना है ना जिस तरह से बेचजद करके हटाया है अब निति इसकुमार जी को हटाना है न, हटाना है न, तेस्वी को बैठाना है न, इह काम भारती जनता पार्टी करेगी कि महां गटवंदन करेगा, भारती जनता पार्टी नहीं करेगी, भारती जनता पार्टी नहीं करेगी, लालु यादव जी जेल में बंग है, उनको बा बाहर लाना है ना बाहर लानी भाजपा बाले करेंगे कि महाँ घटबंदन वाले करेंगे भाजपा बाले नहीं करेंगे भाजपा बालों का चले और रसातल में पहुचा देंगे और बरबाद कर देने का काम करेंगे इसलिए आप सब लोगों स्याक रहें दलित भाई पिच् इसमें मद्दान कीजिए यहां से चुनाओ चिन हम लोगों का है छोट का पंखा आप सब लोगों से आग रहें कि एक एक कीमती बोर्ट छोट पंखा निसान के सामने के बटन को दबा करके दीजिए और भारी मतों से जिता हिए इनी सब्दों के साथ इस भारी भीर की उपस्त के लिए मैं आप समी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और अपनी बात समाप करता हूं